खिलवार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद ये है शैंपू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े से बरतन में थोड़ा सा शैंपू डाला और फिर रिफाइन डॉयल देखते ही देखते ही ये मिक्स्चर सफेद पेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बाल्टी पानी लो बन गया दूद आधा किलो दूद दस किलो में बदल गया ऐसी ही जगों से हजारों किलो नकली दूद हलवाईयों के यहां पहुँचता है और फिर इससे बनती हैं मिठाईया अब सुनिये यह लोग यह काम क्यूं करते हैं सब देखो अब एक तो नौकरी ता है इना जी और दूसरी एक और बात अब दूद के रेट कम मिलने है और कैसे भी दूद हमने के बनानों सुरू करते हैं हमें कम पैसा में ज़्यादा दूद बन जावे है और वाते अपने यह भी मिला दें असली भी मिला दें दोनने मिला कर बेग दें ग्रावटी सही आ जाए और कोई पेंचानी ना सके उतनों ही मावा निकले है उतनों ही घीवन है गोई हमें हम तो सब जगे ऐसी बना में और ऐसी बेग दें हाँ दिवारी पैसा बहुत ज़्यादा बड़ जावे है तो असली दूद कहां दे लाँ है अब हलवाई मांगे है तो हलवाई अनको भी ऐसी दूद दे में वो तो खूद कहमें है जी ऐसा ले आओ कहीं जाओ जी दूद हमाईसिं पूरती करो सब यह जो शीड़ी सब दे अधाराई झालब सब्सक्राइब है दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन बिलावट खोनों के पास और इन है इसके लिए आधा किलो दूद की भी ज़रूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपड़े धूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहाँ इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंघारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी इलाइची कपड़े धूने की बाल्टी में बारी बारी से ये सम मिलाया गया यहाँ इस सारे सामान को फेटने के लिए एक मशीन भी है ताकि नकली दूद को देख कर पहचाना न जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज 100 किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है ये सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाहे बनाने से लेकर बच्चों को पिलाने तक के काम आता है लेकिन इन्हें इस सबसे क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए आईसे मुझे बनबाते बनबाते करीब करीब 15-20 साल हो गए और यह फॉर्मुला मैं थे और गर्मुला मैs वक्त सीका था जब यह डेरी वालों ने इसको बनाना फश्रूक भी आ था और दूत्की कमी होती चलीगी दूत्स इक से बिखना को देखने के बाद में आईसकी और ज़्यादे प्रोग्रोग्र 중에 ज़्याजा हो हुए वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आस्मान चूरे ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल ये है कि दूद की गुनवत्ता मापने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है सफेद दूद का काला कारोबार ये सिलसिला चला तो सालों से आ रहा है लेकिन खास करके दिवाली के वक्त में इनकी मांग काफी बढ़ जाती है और इससे बने मेवे और मिठाईयां हमारे और आपके घर में पहुंचती है इसका कारोबार करने वाले लाखों का मुनाफ़ा कमाते हैं बिना इस बात की फिक्र किये के हमारे और आपके सिहत पेज़ का कितना बुरा असल हो रहा है बुलन शहर से मनीश और मदलनाल के साथ शारिख खान इंडिटीवी इंडिया